क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं, संस्कृत सेकेंड सिटिंग में एग्जाम दिए हैं, तो इस वीडियो को अंत तक देखिए और आप जो है कि अपने ऑब्जेक्टिव का मिलान कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका कोई भी सेट रहे इससे कोई मतलब नहीं है, क्वेश्चन सबका सेम ही है, सिर्फ नंबर इधर उधर है। तो चलिए एक एक करके जो है ना क्वेश्चन का मिलान करते चलिए। करें कि किस पद में व्यंजन संधि है, तो देखिए संयम जो यहाँ पर है ना संयम, तो इस पद में जो है ना व्यंजन संधि है, इसका सही ऑप्शन आपको हो गया डी। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं, किस समास का पहला पद संख्यावाची होता है। तो देखिए दुगो समास का जो है ना पद क्या होता है, संख्यावाची होता है, पहला पद संख्यावाची होता है। ऑप्शन आपको हो गया ए। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं, सार्धम अव्यय के योग में कौन सी विभक्ति होती है। चार गो ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। तो सार्धम अव्यय के योग में कौन सी विभक्ति होती है, तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा वो होगा आपको सी, तृतीया विभक्ति। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं, वने वस्ति सिंह इस वाक्य में सप्तमी विभक्ति किस सूत्र से हुई है। तो इस वाक्य में देखिए सप्तमे धिकरणे से हुई है, इस सूत्र से हुई है, सप्तमे धिकरणे। ऑप्शन आपको हो गया ए। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं, कर्म कारक में कौन सी विभक्ति होती है। कर्म कारक में कौन सी विभक्ति होती है, इसका सही ऑप्शन आपको होगा वो होगा आपको बी, कर्म कारक में द्वितीया विभक्ति होती है। ऑप्शन आपको हो गया बी। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव को हम देखते हैं, भास रचित नाटकों की संख्या है, तो इसका सही ऑप्शन आपको होगा बी, भास रचित नाटकों की संख्या तेरह है। ऑप्शन आपको हो गया बी। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं, वाजिन शब्द का अर्थ है, तो वाजिन शब्द का अर्थ होता है घोड़ा होता है, जो कि ऑप्शन आपको ए में है। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं, कह कि कर्णस्य दानवीरता पाठ में अविहा अविहा किसकी उक्ति है। तो ये जो उक्ति है वह शक्र की है, जो कि ऑप्शन आपको ए में है। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं, सुबद्ध मूला पादपा निपतंती रेखांकित पद का प्रश्न निर्माण निम्न में कौन सा है।
अगला ऑब्जेक्टिव, पहले शिष्य वेदारंभ कहाँ करते थे? तो पहले शिष्य वेदारंभ आश्रम में करते थे, जिसको गुरु गृह कहते हैं, जो कि ऑप्शन आपको ए में है। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं, संस्कार कितने हैं? तो संस्कार सोलह हैं, जो कि ऑप्शन आपको बी में है। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं, सीमंतोन्नयन संस्कार का प्रायोजन क्या है? तो देखिए, सीमंतोन्नयन संस्कार का जो प्रायोजन है, इसका जो है कि गर्भवती की प्रसन्नता होती है, जो कि ऑप्शन आपको बी में है। वैसे आपको कहीं कहीं गर्भ रक्षा भी मिलेगा। तो चलिए इसको जो है कि संस्कृत का जो ये आपको श्लोक दिया गया है, यहाँ पर सीमंतोन्नयन संस्कार, इसके विषय में थोड़ा जान लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखिएगा, जो आपकी किताब का श्लोक है, इसके अनुसार जन्म से पूर्व जो है कि तीन को संस्कार है, गर्भाधान, पुंसवन और सीमंत, ये तीन होते हैं। यहाँ गर्भ रक्षा, गर्भस्थ शिशु का संस्कार विधान और गर्भवती स्त्री की प्रसन्नता के लिए ये सब आयोजन किए जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, गर्भाधान ये गर्भ रक्षा के लिए हो गया, पुंसवन ये गर्भस्थ शिशु का संस्कार विधान हो गया, और अंतिम में आपका क्या है, सीमांत। तो सीमांत हो गया स्त्री की प्रसन्नता। ये किताब के अनुसार आपका क्या हो गया, स्त्री की प्रसन्नता के लिए ये सब किए जाते हैं। अब हम अगले ऑब्जेक्टिव को देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, करें कि वीरेश्वर कारुणिक मंत्री आशित प्रश्न निर्माण के लिए रेखांकित पद के स्थान पर कौन आएगा? तो कीदृश आएगा, जो कि ऑप्शन आपको बी में है। जब आप जो है कि तीसरी पार्ट पलटिएगा संस्कृत का, तो उसमें आपको जो है कि पेज नंबर तेईस में मिल जाएगा।